घर से निकलते ही कुछ दूर चलते ही कहाँ आ गया हूं मैं? ओहो, अरे वाह, ये तो जुनून जुनून वाले बच्चे हो तुम लोग। अरे वाह, क्या बात है यार। मैं एक्चुअली क्या है ना कि मैंने सोचा मैं बहुत बोर हो रहा था तो एक मजेदार ट्रिप मार करके आते हैं। तो देखो बैग शैक मैंने अपना पैक कर लिया एकदम जबरदस्त। तुम लोग चल रहे हो मेरे साथ तो पहले तो एक काम करो, जल्दी से अटेंडेंस लगा दो भाई कमेंट सेक्शन के अंदर आकर के, क्योंकि आज हम कहीं और जाने वाले हैं। ओह, ये तो घड़ी की सुइयां कहाँ ले आई मेरे को। अरे यार मैं, मुझे लगता है मैं टाइम ट्रैवल करने वाला हूँ, मुझे लगता है मैं वापस जाने वाला हूँ कहीं, और मैं वापस जा चुका हूँ कहाँ पे। वो तुम्हें पता है टाइम ट्रैवल करके मैं आ गया हूं एक बहुत ही अमेजिंग जगह, यानी कि थंजावुर। थंजावुर, ओहो, ये तो चोलास का कैपिटल है। चोलास के बारे में तो हमने पढ़ा है पिछली क्लासेस में। तो मैं टाइम ट्रैवल करके फिलहाल एक अमेजिंग से डॉक्यूमेंट्री के टाइप आ चुका हूं। यहाँ पे मुझे कुछ क्लू मिला है, हमें खजाना भी मिल सकता है, लेकिन सारी चीजों की खोज करनी है हमको पार्ट बाय पार्ट। तो एक बार जल्दी से क्या करते हैं, थंजावुर के बारे में जानने के लिए इस क्लू को पढ़ते हैं यार, है ना। ये क्लू कहता है कि Thanjavur was the capital of Cholas. अच्छा, बहुत अच्छी बात है। ओके, अरे मेरा हथियार कहाँ है? हथियार मतलब मेरा वेपन, मेरा पेन, मेरा येलो येलो डर्टी फेलो। तो ये कह रहा है कि यार थंजावुर जो था वो चोलास का कैपिटल था, एंड करीब थाउजेंड ईयर्स अगो, ओके, हजार साल पहले की बात है कि वहां पे कावेरी नदी बहती थी। अरे कावेरी नदी तो अभी बहती है, उसका मतलब तब भी कावेरी नदी बहती थी। अच्छा, और देखते हैं क्या लिखा है इस कोड में कि और घंटियां सुनाई दे रही है, ठंग। ओ वाओ, राजा राजेश्वर मंदिर जो हमने लास्ट टाइम पढ़ा था, है ना बच्चों, आर्किटेक्चर वाले में, रूलर्स एंड बिल्डिंग्स वाले में, राजा राजेश्वर मंदिर की घंटियां बज रही हैं। किंग राजा राज चोला ने मंदिर बनवाया था, है ना। बहुत ही सिंपल है। तो तुम्हें घंटियां सुनाई दे रही हैं यार? एक्चुअली क्या है ना, मैं टाइम में पीछे जा चुका हूँ, बैग वैग मेरा जादू ले गया है मेरा फ्रेंड, है ना। तो अभी मुझे घंटियां सुनाई दे रही, टंग। ओके, क्या बात है। तो राजा राज चोला ने राजा राजेश्वर मंदिर बनवाया था, उसकी घंटियां बज रही हैं। और इसके जो आर्किटेक्ट थे, अरे वाह, इसका नाम तो आपको पता है, पता है क्या है बच्चे? कुंजर मल्लन राज राज पेर तो आचन। तो ये थोड़ा सा साउथ इंडियन नेम है, तो थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है, हम लोग ट्राई करेंगे इसको अच्छे से बोलने का। कुंजर मल्लन राज राजा पेरुथ पेरुत आचन, ठीक है। तो इस तरीके का खतरनाक नाम है, लंबा नाम है भाई, साउथ इंडिया में थोड़े लंबे नाम होते थे। एंड इनका नाम जो है वो टेम्पल पे कार्व आउट किया गया है, टेम्पल की मंदिर की जो दीवार है उस पर इनका नाम लिखा हुआ है। ओके, अंदर शिवलिंग रखा हुआ है, शिवलिंग, शिवजी का बच्चे बड़ा सा शिवलिंग बना हुआ है वहां पे, है ना। आपने देखा होगा ऐसे थोड़ा सा हेमिस्फेरिकल टाइप, हेमिस्फेरिकल तो नहीं, ऐसा डोम शेप होता है, राइट। शिवलिंग होता है जिसमें जल चढ़ाया जाता है। तो जितने हिंदुइज्म के अंदर बच्चों बड़ा पावन माना जाता है इसको, है ना, शिव जी का शिवलिंग। तो वो एक बहुत काफी बड़ा सा शिवलिंग बना हुआ है। और टेम्पल के साइड में there are palaces, मतलब खतरनाक पैलेस बने यार, महल टाइप के एरियाज बने हुए हैं, मंडप बने हैं।
लॉन्स बने हैं, किंग जो है इन मंडपों के अंदर, इन एरियाज के अंदर अपना दरबार लगाते हैं। वाओ, काफी कुछ देखने को मिल रहा है मेरे को। एंड इनफैक्ट अपने ऑर्डर्स इशू करते हैं, जो इनसे नीचे लोग होते हैं, मंत्री लोग होते हैं, इनको ऑर्डर्स देते हैं। और साथ ही साथ आर्मी के लिए बैरक्स बने हैं, जैसे आर्मी जहाँ पे रहती है ना, किंग की आर्मी जहाँ पे स्टे करती रहती है, प्रैक्टिस करती है, उसके लिए बैरक्स बने हुए हैं। एंड मार्केट्स में काफी कुछ बिक रहा है, स्पाइसेस, क्लॉथ, ज्वेलरी। वाओ क्या बात है, कितनी सारी चीजें मेरे को यहाँ पे देखने को मिल रही है भाई। हमने क्या क्या देखा बेटा? हमने देखा कि हम लोग थंजावुर आ चुके हैं, जो कि चोलास का कैपिटल है। यहाँ पे राजा राजेश्वर मंदिर की घंटियां बज रही हैं, उसके आर्किटेक्ट का नाम लिखा हुआ है, बगल में किंग का पैलेस है, वहां पे साथ ही साथ एरिया बना है जहाँ पे किंग अपना दरबार कंडक्ट करते हैं, अपने मिनिस्टर्स को आदेश देते हैं। आर्मी के लिए भी प्रॉपर जगह बना रखी है, मार्केट्स है, मार्केट्स में सामान बिक रहा है, स्पाइसेस, मसाले, कपड़े, ज्वेलरी, क्या बात है यार। आगे चले, आगे चले, आगे चले। ओ वाह, वाटर सप्लाई के बारे में देखा। अरे वाटर सप्लाई भाई, पानी देखो कहां से आ रहा है, पानी आ रहा है कुएं से। Water supply is coming from wells and tanks. और थंजावुर के कपड़े बनाने वाले वीवर्स बड़े फेमस हैं, उनको हम कहते हैं सालिया वीवर्स, थंजावुर के बड़े फेमस हैं, है ना। और एक पास में एक और टाउन है उरायूर, उरायूर के अंदर भी बच्चे ये लोग काफी फेमस हैं भाई, सालिया वीवर्स। और ये क्या बना रहे हैं? क्लॉथ बना रहे हैं मंदिर के लिए। मंदिर के लिए बच्चे जो झंडा होता है मंदिर का, उसका कपड़ा बना रहे हैं। और क्या बना रहे हैं? और ये बना रहे हैं किंग, राजा के लिए फाइन कॉटन क्लॉथ, राजा के लिए भी बड़ा मजेदार फाइन कॉटन क्लॉथ बना रहे हैं। और पब्लिक के लिए, ए, पब्लिक के लिए मोटा कॉटन का कपड़ा बना रहे हैं। बहुत नाइंसाफी है भाई, मोटा कॉटन का कपड़ा पब्लिक के लिए और राजा के लिए पतला कॉटन। राजा जी तुम्हारी बहुत नाइंसाफी है ये। चलो कोई बात नहीं, आगे चलते हैं। और आगे क्लू में क्या रखा है देखो, खजाना ढूंढना है अपने को, मेरे साथ आओ, खजाना ढूंढते हैं, ठीक है। अभी क्या है, कुछ डिस्टेंस पे स्वावमलाई है। स्वावमलाई मतलब स्वावमलाई जगह पे स्थापतिज हैं। स्थापतिज कौन होते हैं? जो मूर्तिकार होते हैं, मूर्तियां बनाते हैं, स्कल्प्टर्स जिनको आप कहते हैं, ठीक है। ये बना रहे हैं ब्रॉन्ज की मूर्तियां और साथ ही साथ बेल यानी घंटा, एकदम सुंदर सा घंटा जिसमें काफी सारा क्या बना हुआ है, ऑर्नामेंटेशन यानी डिजाइन बने हैं बहुत सुंदर सुंदर, है ना। ऐसे करके लोग मस्त एकदम घंटा बना रहे हैं, है ना, मेटल लैंप्स बना रहे हैं। तो काफी कुछ हमने देख लिया भाई। कुएं से वाटर सप्लाई हो रही है, जो मूर्तिकार है उनको हम स्थापति कहते हैं, ठीक है। तो वो मूर्तियां बना रहे हैं, ब्रॉन्ज की स्टैचू बना रहे हैं, घंटे बना रहे हैं सुंदर सुंदर। और साथ ही साथ बच्चे जो वीवर्स हैं हमारे, ठीक है, जिनको आप क्या कहते हैं, सलिया वीवर्स इनका नाम है, बड़े फेमस कैटेगरी है वीवर्स की। ये कपड़े बना रहे हैं मंदिर के झंडे के लिए, राजा के पहनने के लिए। राजा जी स्वैग से चलेंगे ना, है ना, राजा मस्त कपड़े पहनेगा, उसके बाद बोलेगा स्वैग से करेंगे अपना स्वागत, है ना। तो भाई राजा मस्त कपड़े पहन के आगे चलेगा। तो ये सारी चीजें बच्चों ये लोग यहाँ पे बना रहे हैं। वाह क्या बात है, अरे कहाँ आ गया मैं, क्या बात है, तो मैं टेम्पल टाउन आ चुका हूँ भाई, थंजावुर एकदम मस्त यार, मजेदार दिख रहा है, क्या बात है। अभी मैं पुराने जमाने से नए जमाने में भी आ रहा हूँ, देख रहे हो तुम लोग। तो हम लोग चल रहे हैं एकदम वर्चुअल टूर पे, चलते चलो मेरे साथ, खजाने की खोज कर रहे हैं हम लोग, है ना। चलो, ओहो नाउ थंजावुर ये एक टेम्पल टाउन भी है। टेम्पल टाउन मतलब जहां पे काफी सारे मंदिर बने हो, ठीक है, बहुत ही simple. It represents a very important pattern of urbanisation. पहली बात तो मंदिर है, मंदिर के साथ साथ जो शहर का डेवलपमेंट है बेटा वो भी काफी मजेदार है। आपको यही चल रहा है ना कि हम लोग क्या बात कर रहे हैं, किस बारे में बात कर रहे हैं। तो चलिए मैं थोड़ा सा राज खोल देता हूँ। क्या है कि मैं थोड़ा सा आपको मजेदार टाइम ट्रैवल ले जाने के वजह से एक चीज़ तो बताना ही भूल गया कि हम लोग बात कर रहे हैं Towns की, ट्रेडर्स की और क्राफ्ट्स पर्सन की। ट्रेडर्स वो होते हैं जो व्यापार करते हैं, क्राफ्ट्स पर्सन वो होते हैं जो सामान बनाते हैं अलग अलग तरीके के, कपड़ा हो गया, मेटल का सामान हो गया, कोई भी इंपॉर्टेंट सामान हो गया, राइट। और हम लोग पढ़ रहे हैं यहाँ पे administrative centre, temple town, Surat और न्यू Towns के बारे में। फिर हमने खजाने की खोज में देखा कि हम लोग टाइम ट्रैवल करते करते कहाँ पहुंच गए, सीधा थंजावुर। और थंजावुर के अंदर जो अलग अलग एक्टिविटीज चल रही हैं, अलग अलग गतिविधियां चल रही हैं बच्चों, उसको हम लोगों ने विटनेस किया अभी तक। चलिए और आगे बात करते हैं, ठीक है। अब बात, जब बात होती है बच्चों अर्बनाइजेशन की, when we talk about urbanisation, urban का मतलब होता है शहर, ठीक है, अर्बनाइजेशन, तो अर्बनाइजेशन का मतलब क्या हुआ, शहरीकरण। यानी जब ज्यादा से ज्यादा शहर बनते हैं, जब ज्यादा से ज्यादा Towns बनते हैं बेटा, that is called as urbanisation. उस प्रोसेस को हम कहते हैं अर्बनाइजेशन। अब अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन हमेशा एक साथ चलता है। देखो बहुत नॉर्मल सी बात है, मान लीजिए कोई फैक्ट्री एरिया है जहाँ पे काफी सारी फैक्ट्रीज हैं। अब उस फैक्ट्रीज में काम करने के लिए आदमी चाहिए, लेबर चाहिए, नॉर्मल सी बात है ना। अब लेबर क्या होती है, जल्दी दूर दराज के इलाकों से आती है। अब उसके लिए तो बड़ा डिफिकल्ट है कि रोज वापस जाओ गाँव, रोज वापस आओ। तो ऐसे लोग क्या होता है कि भाई आसपास बसना शुरू हो जाते हैं, घर बनाने स्टार्ट कर देते हैं। तो यही घर बनते बनते धीरे धीरे शहर में कन्वर्ट होने स्टार्ट होते हैं, राइट बच्चा लोग। और इसी को अपन कहते हैं शुद्ध भाषा में अर्बनाइजेशन, ठीक है। चलिए, तो temples were very central to economy and society. अब देखिए बहुत सिंपल सी बात है, पहले के जमाने में बड़े मंदिर बनाया करते थे। अब मंदिर जो थे इकोनॉमी के लिए बड़े इंपॉर्टेंट थे और समाज के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट। भाई समाज के लिए एक भगवान के रिलीजन का सिंबल है, राजा के लिए उसकी पावर का सिंबल है, साथ ही साथ जो भी मंदिर में डोनेशन आता था, टैक्सेस आते थे, उससे काफी सारी एक्टिविटीज कंडक्ट करवाई जाती थी, ठीक है। अभी भी आप देखिए कई बार जब कोई कैलामिटी आती है तो बहुत सारे बड़े बड़े मंदिर के जो ट्रस्ट हैं वो अपने पास आए हुए डोनेशन से लोगों की हेल्प करते हैं, मदद करते हैं। साथ ही साथ मंदिरों के बहुत सारे शिविर लगते हैं जिसमें बेचारे गरीब लोग होते हैं, उनको खाना पीना दिया जाता है, उनका फ्री ट्रीटमेंट किया जाता है। तो ये सब कहाँ से आता है बच्चे? ये सब आता है डोनेशन के पैसे से। जो पैसा आप डोनेट करते हो, दान करते हो, या जो भी मंदिरों को मिलता है या सरकारें देती हैं। तो इस तरीके से बच्चे पहले भी यही सिस्टम चला करता था, राइट। अब लोग बच्चे बहुत सिंपल सी बात है, जो राजा थे वो टेम्पल्स बनाते थे अपनी भक्ति दिखाने के लिए अलग अलग भगवानों को, राइट। यही भगवान देखो हमने तुम्हारे लिए मस्त घर बनवाया है, मस्त रापचिक घर बनवाया है तुम्हारे लिए, है ना। भगवान जी थोड़ी कृपा बरसा दो भगवान जी, है ना। देखिए अब मेरे पास अभी सब कुछ है भगवान का दिया हुआ, लाइक दौलत है, शोहरत है, इज्जत है, है ना। और भगवान एक दो रात अगर और जीत लूं तो मजा आ जाएगा। देखो और मंदिर बनवाऊंगा, मस्का मार रहे भगवान को, है ना। चलिए तो आगे बात करते हैं बच्चे।
जो राजा थे वो मंदिरों को ग्रांट्स देते थे। ग्रांट्स मतलब दान में जमीनें देते थे, पैसे देते थे, है ना। वहाँ के जो पुजारी होते थे उनके रहने के लिए प्रॉपर अरेंजमेंट्स करवाते थे, प्रॉपर व्यवस्था करवाते थे। साथ ही साथ बच्चों and the money to carry out elaborate rituals, feed the pilgrims and priest, है ना। तो मंदिरों, बच्चे मंदिर एक कल्चरल हब भी है। मंदिर के अंदर आप देखिए, जैसे बहुत सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, अभी रिसेंट में दशहरा हुआ है ना, अभी दिवाली होगी, अभी हमारा जन्माष्टमी होगा बच्चे, जन्माष्टमी हो चुका है, तो जन्माष्टमी जब कृष्ण जी का बर्थडे हम सेलिब्रेट करते हैं तो आप देखिए मंदिर कितने खूबसूरती से सजाए जाते हैं, वहाँ पे फेस्टिवल्स को सेलिब्रेट किया जाता है, लोगों को प्रसाद बांटा जाता है, भंडारा चलता है जिसमें कॉमनली लोग खाते हैं आकर के। अभी नवरात्रे हुए, नवरात्रे में वैष्णो देवी टेम्पल इज बड़े वेरी फेमस, जो कि कश्मीर के जम्मू के अंदर आता है, कटरा जम्मू, राइट। तो बड़ा ही फेमस है, बड़ा ही खूबसूरत मंदिर है वो। तो वहाँ पे लोग जाते हैं, खाना खाते हैं, फ्री में खाते हैं बच्चे, कितने सारे लोग जाते हैं, खाना पीना खाते हैं। तो जो पिलग्रिम्स हैं, श्रद्धालु जिनको आप कहते हैं हिंदी में, उन सबके खर्चों के लिए, उनके स्टे के लिए, उनके खाने के लिए बच्चा क्या होता है कि भाई हमारी सरकार पैसा देती है कई बार। और पुराने ज़माने में क्या होता था, जो राजा लोग थे वो लोग पैसा दिया करते थे, राइट, ताकि इन सारी चीज़ों को अच्छे से मेंटेन किया जा सके। Pilgrims who flock to the temples also made donations. In fact अगर आप कई बार आपने देखा होगा जब आप मंदिर जाते हैं या किसी भी रिलीजियस स्थल पे जाते हैं तो वहाँ दान पात्र रखा होता है ना, दान पात्र, जो भी आपको डोनेट करना है, जो भी पैसे डालने हैं, एक रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, हज़ार रुपये, लाख रुपये, जितना भी आपका मन हो आप वहाँ पे जाके चंदा दे सकते हैं, डाल सकते हैं, राइट। और फिर उसी चंदे से बच्चे जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो कैरी आउट की जाती हैं, राइट बेटा। चलिए, इनफैक्ट टेम्पल की जो अथॉरिटीज़ थी वो अपने पैसे को फाइनेंस के लिए यूज़ करते थे, है ना, मतलब ट्रेड पर्पसेस के लिए, व्यापार के लिए, बैंकिंग पर्पसेस के लिए। तो इसके लिए भी बच्चे जो टेम्पल अथॉरिटीज़ थी वो इस पैसे का यूटिलाइजेशन किया करती थी। तो इससे आप कह सकते हो जो इकोनॉमी था और सोसाइटी था बच्चे, वो दोनों तरीके से मेंटेन रहता था, राइट। चले अभी हम लोग हमारे खजाने की खोज में आगे बढ़ते हैं। अब temple town grew as large number of priests, workers, artisans, traders settled near the temple to cater to the needs of those called pilgrims. Very simple, let's understand in very simple भाषा, ठीक है, सिंपल शुद्ध सरल भाषा में इसको समझते हैं। अब देखिए एक मंदिर का एग्जाम्पल लेता हूं मैं, बहुत ही सिंपल। मान लीजिए यहाँ पे एक मंदिर है, ठीक है, एकदम बढ़िया सा, एकदम सुंदर सा मंदिर है। अब मंदिर के अंदर के बच्चे क्या होते हैं, भगवान जी होते हैं, मंदिर के अंदर भगवान होते हैं। तो मंदिर के आसपास के आपने जो है दुकानें देखी होंगी, तो एक फ्लावर बेचने वाला होगा, फ्लावर शॉप होगी, है ना, जो आपके फ्लावर बेच रहा है, पूजा के जो नीड्स हैं वो बेच रहा है। एक प्रसाद वाला इंसान होगा, मिठाई की दुकान होगी इसकी, प्रसाद है ना, जिसको आप स्वीट शॉप कह सकते हो, तो प्रसाद देने वाला स्वीट्स वाला होगा यहाँ पे, है ना। फिर कुछ खाने पीने की दुकानें होंगी, कुछ खाने पीने की फूड स्टॉल्स होते हैं आसपास।
कई बार लोग जो है ना, लोगों को भूख लग जाती है प्रार्थना करते करते, तो भाई उधर जाके खा भी लेते हैं। उसके अलावा बच्चे कुछ मूर्तिकार भी आपको दिख जाएंगे, कुछ स्टैचूज बनाने वाले दिख जाएंगे। तो बच्चे इस तरीके से क्या हो रहा है कि जो टेम्पल टाउन से जब एक मंदिर खुला तो मंदिर में बहुत सारे लोग आए दर्शन के लिए, भगवान के दर्शन के लिए, तो उनके बहुत सारे नीड्स हैं। मान लीजिए कि एक इंसान को प्रॉपर फ्लावर खरीदना है, भगवान की मूर्ति पे फूल चढ़ाना है, फल चढ़ाना है, तो भाई उसके लिए प्रॉपर दुकान हो गई, तो वो दुकान खोलने कोई इंसान आ गया। प्रसाद चढ़ाना है, मिठाई चढ़ानी, तो भाई मिठाई देने के लिए भी कोई पर्टिकुलर शॉप होनी चाहिए ना खरीदने के लिए, तो उसको भी, उसको मिठाई बेचने के लिए भाई कोई इंसान आ गया। फिर ऐसे ही कुछ फूड स्टॉल से मान लीजिए कि भैया प्रार्थना करने के बाद आपको थोड़ी भूख शूख लग गई, तो आप जो है वहाँ थोड़ा खाने चले गए, तो भाई वो भी एक बढ़िया एम्प्लॉयमेंट का साधन हो गया। और इसकी मंदिर के पीछे उस टाइम पे क्या होता था, कई बार मूर्ति बनाने वाले भी होते थे, तो अलग अलग स्टैचूज बनाते थे अलग अलग भगवान की, तो मूर्तियां वगैरह भी काफ़ी बार बिकती हैं, तो उसकी भी दुकानें होती हैं बच्चों, तो वो लोग भी आकर सेटल हो गए। तो इस तरीके से जो टेम्पल Towns थे बेटा धीरे धीरे करके ग्रो करना स्टार्ट हो गए। तो टेम्पल Towns एमर्ज्ड, राइट। तो around temple such as those of Bhilsa women, Bhilsa या विदिशा मध्य प्रदेश में मंदिर है, वहां पे आपको टेम्पल टाउन दिख जाएगा। सोमनाथ मंदिर गुजरात बहुत ही फेमस है बच्चे। सोमनाथ मंदिर इसलिए भी फेमस है क्योंकि उसमें बहुत बार अटैक हुआ, उसको बहुत बार डिस्ट्रॉय करने का ट्राई किया गया है, बट वापस से उठ के खड़ा हो गया, राइट, मतलब वापस से रिपेयर हुआ, रिबिल्ड हुआ, और आजकल बहुत खूबसूरत तरीके से वहाँ पे है, राइट बच्चा। चलिए, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप सोमनाथ मंदिर जाएंगे तो सोमनाथ मंदिर के आसपास आपको बहुत सारी दुकानें, बहुत सारे एरियाज मिलेंगे, और जो लोग आते गए जमानों से वहां बसते गए, उसके चलते वहां पे क्या हुआ बच्चे, शहर बस गया, है ना। लोग जनरली आए थे श्रद्धालुओं की, पिलग्रिम्स की नीड्स को पूरा करने के लिए, और फिर उनकी जनरेशन आती गई, बसती गई, बढ़ता गया। अब जैसे वृंदावन ले लीजिए फॉर एग्जांपल, वृंदावन मथुरा की जो बात करूं तो वृंदावन मथुरा में बहुत सारे मंदिर हैं। पहले स्टार्टिंग में जब बच्चे जब मंदिर थे तो मंदिर के आसपास जो है शहर बसना स्टार्ट हुआ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा मंदिर है वहाँ पे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे काम करने के लिए, हाथ बटाने के लिए, और आसपास जो श्रद्धालु आते हैं, जो पिलग्रिम्स आते हैं, उनकी नीड्स को पूरा करने के लिए, है ना। तो बहुत सारी दुकानें खुलनी शुरू होंगी। अब जो दुकानदार हैं बच्चे, वो रहने का भी तो इंतजाम करेंगे अपना, तो भाई वो अपना घर बनाएंगे वहाँ पे। तो ऐसे करते करते बहुत सारे टेम्पल्स के अराउंड जो है Towns जो हैं, यानी शहर जो है बच्चे, वो बसने स्टार्ट हो गए। तो इसके मल्टीपल एग्जाम्पल्स आपको मिल जाते हैं। जैसे आपके बुक में सोमनाथ मंदिर का एग्जाम्पल दिया है। इसके अलावा अगर आप बात करें उत्तर प्रदेश के अंदर बनारस, काशी, वाराणसी, है ना, शहर बसता चला गया मंदिरों के अराउंड। वृंदावन मथुरा की बात कर लीजिए, शहर बसता चला गया मंदिरों के अराउंड, राइट। तो इस तरीके से मल्टीपल एग्जाम्पल्स मिलते हैं बेटा इंडिया के अंदर, जहां पे मंदिरों के आसपास आपको सिटीज देखने को मिलते हैं, राइट। चलिए आगे बात करते हैं थोड़ा सा। जैसे <clears throat> इंपॉर्टेंट टेम्पल Towns हैं आपके, कांचीपुरम हो गया, मदुराई हो गया तमिलनाडु के अंदर, तिरुपति हो गया आंध्र प्रदेश के अंदर, ठीक है। बहुत सारे ऐसे पिलग्रिमेज सेंटर सेंटर्स हैं बच्चे, लाइक वृंदावन का मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया उत्तर प्रदेश का, तिरुवन्नमलाई हो गया तमिलनाडु में। तो बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जहाँ पे लोग पिलग्रिमेज के लिए आते हैं, मतलब अपने भगवान से मिलने आते हैं, मंदिरों में आने आते हैं।
और उनकी नीड्स को पूरा करने के लिए भाई बहुत सारे लोग और आए जिन्होंने शॉप्स ओपन किया, दुकान ओपन किया, काम ओपन किया और धीरे धीरे बच्चे लोग वहाँ पे बसने स्टार्ट हो गए। एज अ रिजल्ट वहाँ पे आप काफ़ी घनी आबादी वाले आप शहर देख सकते हैं आज के टाइम पे, राइट। चलिए, तो एक सीन है यहाँ पे दरगाह अजमेर शरीफ से, अजमेर राजस्थान। अजमेर का नाम बच्चे पहले पता है क्या था? अजय मेरू। अजय मेरू से इसका नाम ट्रांसफर होकर अजमेर हुआ। अजमेर पहले राजपूत किंग्स के पास आया करता था। दिल्ली आगरा का जो एरिया, राजस्थान वाला एरिया पहले राजपूत के अंदर था, लेटर ऑन ये दिल्ली सल्तनत और मुगल्स के पास चला गया। तो अजमेर बड़ा फेमस है अपने दरगाह शरीफ के लिए, राइट, कि भाई अजमेर में जो दरगाह है वो काफ़ी फेमस है और लोग काफ़ी दूर दूर से जो है इस दरगाह पे विजिट करने आते हैं, इस दरगाह पे अपनी रिस्पेक्ट पे करने आते हैं, राइट। एज अ रिजल्ट जो अजमेर का टाउन है बच्चे, इसके आसपास जो है धीरे धीरे करके बसता शुरू हो गया, है ना। चलिए, Ajmer Rajasthan, capital of Chauhan kings twelfth century के अंदर। इट बिकेम द लेटर, इसको आप सूबा के नाम से जाने लगे, सूबा यानी हेडक्वार्टर। पहले चौहान डायनेस्टी का जो आपका बच्चे अजमेर है, मैंने कहा ना चौहान डायनेस्टी, तो राजपूत, तो बेसिकली अजमेर का नाम पहले अजय मेरू हुआ करता था, later on it was change to Ajmer. तो बच्चे ये पहले चौहान डायनेस्टी का, राजपूत डायनेस्टी का बच्चे एक हेडक्वार्टर्स की जगह कैपिटल हुआ करता था, राइट। तो लेकिन जब मुगल्स आए, जब दिल्ली सल्तनत आई, तो उन्होंने इसको एक सूबा बना दिया, एक प्रोविंस बना दिया, एक हेडक्वार्टर बना दिया, राइट। चले, तो यहाँ पे बच्चे रिलीजियस कोएग्जिस्टेंस का बड़ा अच्छा एग्जाम्पल मिलता है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो कि एक सूफी संत थे, राइट। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती बारहवीं शताब्दी के आसपास यहाँ पे रहने आए और इनकी जो है मज़ार जो है, इनका जो बच्चे दरगाह जो है वहाँ पे बनी हुई है मोइनुद्दीन चिश्ती की, और काफ़ी फेमस है, मतलब वर्ल्ड से काफ़ी जगहों से लोग आते हैं भाई अपनी रिस्पेक्ट पे करने के लिए सूफी सेंट को। तो बच्चों बहुत ही important, attracted devotees from all creeds. और साथ ही साथ बच्चे अगर हम पुष्कर लेक की बात करें, अजमेर के पास बच्चों पुष्कर लेक भी पड़ता है, अजमेर में नहीं पड़ता एग्जैक्टली, ठीक है, that lies in Pushkar Rajasthan. तो पुष्कर लेक पड़ता है। पुष्कर लेक ऐसा माना जाता है कि बच्चे जो अमृत की बूंद थी वो पुष्कर में गिरी थी आकर के, पुष्कर का जो लेक है। तो काफ़ी सारे डिवोटीज जो है जाकर के वहाँ पे स्नान करते हैं, यानी बात वगैरह करते हैं, है ना। एंड काफ़ी खूबसूरत जगह है बच्चे, काफ़ी खूबसूरत है पुष्कर, लोग घूमने भी जाते हैं, तो टूरिज्म पर्पज से भी it is very very important. तो बच्चे एक पिलग्रिमेज था, एक एक ऐसा स्थल था, एक पूजा स्थल था जहाँ लोग पूजा के पर्पसेस से, रिलीजियस पर्पसेस से जाते थे, लेकिन over the period of time वो डेवलप होते होते क्या बन गया, एक प्रॉपर शहर बन गया, राइट। तो भाई ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि भैया जो टेम्पल Towns थे, जो पिलग्रिमेज सेंटर्स थे, उनको पहले तो बच्चे वहाँ मंदिर थे, लेकिन मंदिरों के साथ साथ धीरे धीरे जब लोग आने शुरू हुए, ज़्यादा लोग आने शुरू हुए, लोग बसना स्टार्ट हुए, ठीक है, तो वो धीरे धीरे किस में कन्वर्ट होते गए, आपके Towns के अंदर, राइट। चलिए आगे बात करते हैं।
एट्थ सेंचुरी ऑनवर्ड्स जो सब कॉन्टिनेंट है, सब कॉन्टिनेंट यहाँ पे हम इंडिया की बात कर रहे हैं बच्चों, that was dotted with several small towns that emerged from large villages, ठीक है, वेरी वेरी सिंपल। तो अगर हम बात करें एट्थ सेंचुरी ऑनवर्ड्स तो अपने को बहुत ऐसे शहर देखने को मिलेंगे जो पहले किसी ज़माने में बहुत बड़े गांव का पार्ट हुआ करते थे, हिस्सा हुआ करते थे, लेकिन लेटर ऑन एक इंडिविजुअल टाउन के फॉर्म में ये आपको देखने को मिलते हैं, राइट। और इन शहरों की खासियत ये है कि यहाँ पे एक मंडिका हुआ करती थी, मंडपिका, मंडपिका कह लीजिए या फिर मंडी कह लीजिए, सब्जी मंडी होती है ना, सब्जी मंडी है ना, इनफैक्टली सब्जी मंडी से ज़्यादा आप रिलेट कर पाओगे फिश मार्केट से। जब टीचर आपके क्लास में नहीं होती है और आप बहुत तेज तेज चिल्लाते हो, भैया मछली बाजार बना के रख दिया है यहाँ पे, बिल्कुल फिश मार्केट बना के रख दिया है। टीचर्स का फेवरेट डायलॉग है स्कूल टीचर्स का, is this a fish market you guys are really shouting at the top of your voice. मतलब एक नॉर्मल डायलॉग है ना, हम सदियों से सुनते चले आ रहे हैं। तो भाई मंडी क्या है, एक ऐसा प्लेस है, एक ऐसा मार्केट है जहाँ पे आप सामान खरीदते हो, बेचते हो, राइट बेटा, बहुत सिंपल सी बात है। चलिए, तो अभी क्या है कि जो मंडी होती थी या मंडिका होती थी, यहाँ पे जो नियर बाई विलेजेस के लोग थे, जो आसपास के गांव के लोग थे, अपना सामान लाते थे बेचने के लिए, ठीक है। एंड कभी-कभी यहाँ पे स्ट्रीट मार्केट्स भी लगती थी। स्ट्रीट मार्केट्स मतलब रेडी पटरी पे जो मार्केट नहीं लगाते हैं, कभी-कभी आपने देखा होगा, जैसे दिल्ली की भी फ्ली मार्केट्स हैं बड़ी फेमस है, सरोजनी नगर मार्केट हो गया, करोल बाग मार्केट हो गया। यहाँ पे क्या होता है, रोड पे बहुत सारे कपड़े वगैरह लगाते हैं, बड़ी मस्त मस्त चीज़ें मिलती है ना, कभी आ रहा है तो घूमना बच्चों। तो स्ट्रीट मार्केट्स उस टाइम के बड़े फेमस थे, जिनको हाटा बोलते थे उस टाइम पे, या फिर हाट कहते हैं, right. So they were lined with shops, अलग अलग चीज़ों की शॉप्स थी, पॉटरी मिलती थी, है ना, ऑयल प्रेसर्स मिलते थे, तेल वगैरह जो होता है प्रॉपर आपका, शुगर मेकर्स थे, कैंडीज मिलती थी, है ना, मतलब लकड़ी का सामान बनाने वाले, पत्थर का सामान बनाने वाले, लोहे का सामान बनाने वाले, ये सारी तरीके की चीज़ें आपको इन मार्केट्स में देखने को मिलती थी, राइट बेटा। चलिए, तो कुछ ऐसे ट्रेडर्स थे, कुछ ऐसे व्यापारी थे जो कि शहर के अंदर ही रहते थे, शहर के अंदर ही बिजनेस करते थे, और कुछ व्यापारी ऐसे भी थे बेटा जो एक शहर से दूसरे शहर जाके बिजनेस करते थे। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके की मार्केट्स हुआ करती थी पुराने ज़माने में। देखिए यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ों की दुकानें हैं, काफ़ी सामान बिक रहा है, लोग खरीद रहे हैं, फल खरीद रहे हैं, सब्जी खरीद रहे हैं। यहाँ पे लोहार कुछ लक, यहाँ पे लोहे का सामान बना रहा है, कुछ इधर लोग लकड़ी का सामान बना रहे हैं, ये मछली बेच रहा है भाई हमारा। तो इस तरीके की जो ट्रेड है बड़ी वो कॉमन हुआ करती थी बच्चों, वेरी वेरी कॉमन, राइट। तो इस तरीके की मार्केट्स होती थी, इनको आप मंडी कहते थे, राइट। क्या बोलते थे बच्चे? मंडी, मंडी या मंडपिका, राइट बेटा। तो यहाँ पे लोग आते थे, अपना सामान लाते थे, बेचते थे, खाते पीते थे मस्त एकदम, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कहां कहां से लोग आते थे और क्या क्या सामान बेचते थे, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई। तो many came from near and far to these towns to buy local articles, local सामान, है ना। कुछ लोग जो है बाग बड़ी दूर दूर से आते थे अपना सामान बेचने के लिए, जैसे घोड़े हो गए, सॉल्ट हो गया, कैम्फर मतलब कपूर होता है, सैफरन मतलब केसर होता है, जो दूध में डाल के पीते हो ना, आहा क्या मजा आता है ना।
सैफरन हो गया, बीटल हो गया, बीटल नट्स, बीटल नट्स मतलब जो पान के अंदर जो पड़ती नहीं सुपारी वगैरह, तो वो भी लोग बेचते थे आकर के। एंड काफ़ी सारे स्पाइसेस मसाले बिकते थे। पेपर, पेपर यानी कि काली मिर्च होती है आपकी, है ना, तो ब्लैक पेपर जिसको आप बोलते हैं। तो काफ़ी सारे बच्चे मसाले जो थे यहाँ पे बिकते थे। घोड़ों की खरीदारी होती थी, घोड़े खरीदे बेचे जाते थे, बिकॉज घोड़े बड़े इंपॉर्टेंट थे उस टाइम पे ट्रांसपोर्ट के मीडियम से। घोड़े was like BMW of today, ठीक है। आज BMW होती है ना, उस टाइम पे घोड़े, कहाँ जा रहा है, घोड़ा खरीदने जा रहा है, घोड़ा खरीदने आ रहा है मतलब अमीर इंसान है भाई, ठीक है। तो इस तरीके की चीज़ें बड़ी कॉमन थी भाई। लेटर टाइम्स में क्या हुआ कि जो एक सामंत होता है, सामंत यानी जमींदार, जमींदार मतलब किसी जमीन का मालिक, किसी लैंड का अधिकारी। तो लेटर टाइम्स में क्या हुआ कि जो जमींदार थे ये थोड़े पावरफुल होने लग गए, राइट। इन्होंने क्या किया, अपना एक बढ़िया हवेली सी बना ली, बढ़िया एकदम मज़ेदार तरीके से, है ना, इन इन प्लेसेस के पास, इन Towns के आसपास एकदम हवेली बना ली। और ये क्या करते थे, टैक्सेस लगाने शुरू कर दिए, इन्होंने अपना अधिकार जमाना शुरू कर दिया ट्रेडर्स के ऊपर, है ना, या फिर हमारे फार्मर्स होते हैं उन पर क्या करते थे, टैक्स लगाते थे, टैक्स लगाते थे, मनमानी करते थे, कई बार टैक्स वसूली करते थे, राइट। एंड इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें बच्चे, कभी कभी ये जो थे, ये जो राइट टू कलेक्ट टैक्सेस है, ये डोनेट कर दिया करते थे लोकल टेम्पल्स को, जो कि इन्होंने खुद बनाए हैं, ठीक है, या फिर क्या कहते हैं लोकल मर्चेंट्स को, यानी लोकल व्यापारियों को। तो ये क्या करते थे कि पहले तो खुद टैक्स कलेक्ट करते थे, लेकिन लेटर ऑन आगे के टाइम पे अपने राइट्स को कई बार डोनेट भी कर देते थे लोकल मंदिरों को, और जो कि इन्होंने खुद ही बनवाए होते थे, ये भी स्पेशल बात है, ठीक है, अपनी पावर को, अपने पैसे को दिखाने के लिए। और कभी-कभी कुछ मर्चेंट्स को जो है भाई, जो लोकल ट्रेडर्स हैं, लोकल व्यापारी हैं, उनको ये राइट्स जो है टैक्स कलेक्ट करने का डोनेट कर देते थे या ऑक्शन आउट करते थे, ठीक है। And the best part is कि सारी चीज़ें प्रॉपर इंस्क्रिप्शंस के अंदर, रिकॉर्ड्स के अंदर मेंटेन्ड है और आज भी हमको पढ़ने को मिलती है, देखने को मिलती है, राइट। आर्कियोलॉजिकल ऑब्जेक्ट्स है आप मान के चलिए, जिससे हमको पता चलता है कि भाई उस जमाने में किस प्रकार से ट्रेड को कंट्रोल किया जाता था, क्या टैक्सेस होते थे और किस प्रकार से मार्केट रेगुलेट होती थी। चलिए, बहुत सारे ट्रेडर्स हैं जैसे बंजारास। बंजारास बच्चे एक स्पेशल कम्युनिटी है जो कि आपको मतलब उत्तर प्रदेश एंड अराउंड की रीजन में काफ़ी पॉपुलर थी। ये लोग क्या करते थे, एक जगह से दूसरे जगह तक मूव करते थे और लोहे का सामान बनाते थे, बेचते थे, खरीदते थे। इस तरीके से इनकी लाइफ बच्चों जनरली चलती है, राइट। बहुत सारे हॉर्स ट्रेडर्स थे, घोड़े बेचने खरीदने वाले। दे फॉर्म्ड एसोसिएशंस, और ऐसी एसोसिएशंस को हम कहते हैं गिल्ड्स। क्या बोलते हैं बेटा, इसको हम कहते हैं गिल्ड्स। तो गिल्ड्स क्या होती हैं, किसी भी ट्रेड यानी व्यापार मंडल, एक जैसा व्यापार करने वाले लोग क्या कहते हैं, अपनी एक ऑर्गेनाइजेशन बना लेते हैं, अपना एक ग्रुप बना लेते हैं, ताकि जो उनके कॉमन इंटरेस्ट है, जो कॉमन प्रॉब्लम्स है, उसको लोग मिलजुल करके सॉल्व कर सके। तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को कहते हैं हम गिल्ड। क्या बोलते हैं बेटा, guild, G U I L D. ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं थोड़ा सा।
तो इट फॉर्म्ड एसोसिएशंस, जो हेडमैन थे, जो इनके मेजर लीडर्स थे, they negotiated on the behalf with warriors who bought horses. Warriors कौन होते हैं बच्चे? जो लड़ाई करते हैं, युद्ध करते हैं, राइट। तो उनको घोड़ों की बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ती थी युद्ध के अंदर, तो वो इन लोग से घोड़े खरीदा करते थे। तो जिनके मेजर हेडमैन थे, जो मेजर चीफ हुआ करते थे इन गिल्ड्स के, एसोसिएशंस के, वो इनसे बार्गेनिंग करते थे कि नहीं भाई इतने में नहीं बेचेंगे, है ना। आप सपोज करो मैंने कहा हज़ार रुपये में घोड़ा बेचूंगा, वॉरियर ने कहा नहीं नहीं सर पाँच सौ में, कहा नहीं नहीं ना तुम्हारी ना मेरी, सात सौ डन करो, ठीक है। तो भाई जो नेगोशिएशन वाला काम था ये सारे हेडमैन वगैरह करते थे, ठीक है। चलिए, as traders had to pass through many kingdoms and forest. तो बच्चे बहुत सिंपल सी बात है, कारवांस में ट्रैवल करते थे। कारवांस मतलब प्रॉपर आप कह सकते हो ग्रुप्स में ट्रैवल करते थे ये लोग, ठीक है। सेफ्टी पर्पसेस से भी फॉर श्योर, क्योंकि इनको अपने सामान बेचने के लिए मल्टीपल किंगडम्स, मल्टीपल राज्यों में जाना पड़ता था कहीं ना कहीं, right. And they formed guilds. So guilds I told you क्या होते हैं बेटा, एसोसिएशंस होते हैं, एक जैसा बिजनेस करने वाले कुछ लोग ग्रुप बना लेते हैं ताकि इनके जो कॉमन इंटरेस्ट है, म्यूचुअल इंटरेस्ट है, उनको ये बचा के रख सके, बढ़िया तरीके से आगे चला सके, राइट। बहुत सारी गिल्ड्स ऐसे बच्चे साउथ इंडिया के अंदर काफी फेमस हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं, जो मोस्ट फेमस थी साउथ इंडिया में वो थी मणिग्रामम और नाना देसी, ठीक है। तो ये जो गिल्ड्स थी बेटा, ये काफी ज्यादा ट्रेड करती थी भारत के अंदर और भारत के आसपास भी, यानी कुछ साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज से, है ना, जैसे with the South East Asia and China. For example कुछ कम्युनिटीज और हैं जैसे चेतियार हो गए और मारवाड़ी हो गए, ठीक है, चेतियार, मारवाड़ी, ओसवाल। तो मारवाड़ी बिजनेसमैन बच्चों आज भी जाने जाते हैं अपनी बुद्धि के लिए, अपने लॉजिक्स के लिए और अपने बिजनेस टैक्टिक्स के लिए, है ना। तो जो मारवाड़ी लोग थे, आपके चेतियार थे, ओसवाल थे, ये जो है मेजर ट्रेडिंग ग्रुप्स बनते गए कंट्री के। गुजराती भी बड़े फेमस है भाई, गुजराती मारवाड़ी भैया बहुत फेमस है, मोटा भाई मस्त ट्रेड करते हैं। तो गुजराती और Marwadis are called to be businessman, और आज भी बेटा ये बहुत स्ट्रॉन्ग बिजनेसमैन माने जाते हैं। मतलब अगर आप लिस्ट निकाल के देखोगे तो आपको बहुत सारे गुजराती और मारवाड़ी काफी अच्छा कुछ करते हुए देखेंगे। तो कहते हैं ना business runs in the blood, ऐसा खून में बिजनेस दौड़ता है, ये बिल्कुल फैक्ट है बच्चे, और ये जाता है फैक्ट इतने पुराने टाइम से। ये जो ग्रुप्स थे अपने आप में एक बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेडर्स हुआ करते थे, राइट। इनफैक्ट कुछ कम्युनिटीज थे जैसे हिंदू बनियाज हो गए, मुस्लिम बोहराज हो गए, तो they also traded very much with the Red Sea के थ्रू, पर्शियन गल्फ के थ्रू, ईस्ट अफ्रीका से, साउथ ईस्ट एशिया से, चाइना से, इन देशों से बच्चे ये लोग व्यापार किया करते थे, ट्रेड किया करते थे। हिंदुओं के अंदर भी बच्चे जो हिंदू कम्युनिटीज के अंदर जो बनिया होते हैं, बनिया जाने जाते हैं, लाला जाने जाते हैं अपनी बुद्धि के लिए, बुद्धि मतलब माइंड के लिए, अपने बिजनेस टैक्टिक्स के लिए। मुस्लिम्स के अंदर जो बोहरा कम्युनिटी है वो काफी फेमस है भाई अपनी ट्रेड प्रैक्टिसेस के लिए, अपने बिजनेसशिप के लिए, ठीक है, बिजनेस ओनरशिप के लिए, राइट। तो बच्चे ये लोग मेजरली, अ, रेड सी के थ्रू, पर्शियन गल्फ के थ्रू जो है इन समुद्री रास्तों से भी भाई ये ट्रेड करते थे। कौन से रीजन्स के साथ? ईस्ट अफ्रीका के साथ, साउथ ईस्ट एशिया के साथ, चाइना के साथ। तो ये मेजर एरियाज है अपने जहाँ पे आपको ट्रेड काफी एक्सटेंसिव देखने को मिलती है, ठीक है। क्या क्या बेचते थे भाई? ये टेक्सटाइल्स यानी कपड़े बेचते थे, स्पाइसेस बेचते थे, मसाले बेचते थे, और एक्सचेंज में इनको क्या मिलता था? गोल्ड एंड आइवरी। आइवरी मतलब हाथी दांत जो होता है ना बच्चे, काफी कॉस्टली होता है बच्चों, तो वो मिल जाता था इनको अफ्रीका से। स्पाइसेस मिल जाते थे, टिन मिल जाता था।
Chinese blue pottery, Chinese pottery बड़ी फेमस है, जो पॉट्स नहीं बनते बच्चे आपके गमले वगैरह बनते हैं, पॉट्स बनते हैं, तो चाइनीज पॉटरी बड़ी फेमस है, तो एक्सचेंज में वो मिल जाती थी इनको। और सिल्वर मिल जाता था भाई साउथ ईस्ट एशिया और चाइना से, ठीक है। जो भारत के वेस्ट कोस्ट पे Towns हैं, है ना, भारत के वेस्टर्न कोस्ट वाले Towns हैं, यानी महाराष्ट्र, कर्नाटका, इधर वाले केरला वाले जो एरिया है, इधर के जो Towns हैं बेटा, ये बड़े फेमस थे अरबियंस, पर्शियन, चाइनीज, जूइश और सीरियन क्रिश्चियन ट्रेडर्स के लिए। तो ये वाले लोग जो थे भाई भारत के वेस्टर्न कोस्ट से काफी ज्यादा ट्रेड करते थे, राइट। भारतीय स्पाइसेस वर्ल्ड फेमस थी, भारतीय कपड़ा बड़ा अच्छी क्वालिटी का था, that was sold in the Red Sea ports, जहां पे इटालियन जो थे इन चीजों को खरीदते थे। तो भारतीय कपड़ा, भारतीय स्पाइसेस बड़ी फेमस थी। तो रेड सी पे जो पोर्ट्स बने हैं, जो एरियाज बने हैं, शिप एरियाज, ठीक है, वहां पे जाके चीजें बेची जाती थी और इसको इटालियन खरीदते थे। इटालियन बड़े इंप्रेस थे भाई हमारे क्वालिटी ऑफ स्पाइसेस और कपड़े से। एंड फाइनली वहां से कहां पहुंचा, यूरोपियन मार्केट। जब ये यूरोपियन मार्केट्स पहुंचा तो बच्चे काफी अच्छा खासा मोटा मुनाफा, मोटा प्रॉफिट होना शुरू हो गया कि जो क्वालिटी ऑफ इंडियन टेक्सटाइल था बेटा वो अनमैचेबल था, मतलब उसकी क्वालिटी का आप कह सकते हैं मुकाबला था ही नहीं, ठीक है। स्पाइसेस जो है जनरली आपको ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स में मिलेंगे। ट्रॉपिकल क्लाइमेट्स यानी इक्वेटर के पास की जगह जो जनरली थोड़ी सी गर्म होती है, थोड़ी वार्म होती है, जैसे केरला अपने स्पाइसेस के लिए और काजू की खेती के लिए काफी जाना जाता है, है ना। केरला अपने मसालों के लिए और काजू की खेती के लिए काफी जाना जाता है। और आप देख सकते हो कि पुराने जमाने से भाई केरला के अंदर ट्रेड होती आ रही है, राइट। चलिए, पेपर हो गया, सिनेमन हो गया यानी दालचीनी हो गई, नटमेग हो गए, जावित्री, जायफल जो आप बिरयानी वगैरह में डालते हो ना, बड़ा टेस्टी बनता है भाई। ड्राइड जिंजर जिसको आप हिंदी में सौंठ कहते हो, तो पानी के बताशे की जो मीठी वाली चटनी बनती है ना, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। आ हा हा, कुछ बच्चे कहते हैं मुंह में पानी आ गया ना सर, पानी के बताशे क्या बात कर दी सर, है ना। And they became an important part of European cooking. Cotton cloth जो है बच्चे, उसने यूरोपियन ट्रेडर्स को भारत की तरफ काफी खींचा। एक भारत में छींटदार कपड़ा बनता था, ठीक है, यानी कपड़ा होता था कॉटन पे, उस पर फ्लोरल प्रिंट होती थी, इसको छींट कहते थे, छींट इंडिया में और चिंट्स कहते थे यूरोपियन के अंदर। तो कपड़ा बड़ा फेमस था, ठीक है। मुस्लिन का क्लॉथ, फाइन कॉटन क्लॉथ होता था, वो भी बड़ा फेमस था भाई यूरोपियन मार्केट्स के अंदर। तो इंडियन टेक्सटाइल्स का जो डिमांड था बच्चे, वो काफी ज्यादा बढ़ गया। फिर हम बात बात करें बच्चे क्राफ्ट पर्सन ऑफ बिदार, बिदार के क्षेत्र के जो लोहार वगैरह थे, है ना, यानी कि मेटल के चीजें बनाने वाले जो लोग थे, क्राफ्ट्समैन थे, वो बड़े फेमस थे। किस लिए फेमस थे? इनका जो कॉपर के ऊपर जो काम करते थे, सिल्वर के ऊपर काम करते थे बच्चे, अलग सा डिजाइन वगैरह क्रिएट करते थे, बड़ा ही सुंदर था। और इस कला को जो है ना बच्चे प्रॉपरली कहा जाता था बिदरी। तो सिल्वर और कॉपर पे जो डिजाइन से क्रिएट करते थे बच्चे बहुत खूबसूरत तरीके के, इसको बिदरी कहते थे, क्योंकि बिदार के भाई हमारे क्राफ्ट्समैन बड़े फेमस थे।
पांचाल या फिर विश्वकर्मा कम्युनिटी जो थी, ठीक है, पांचाल या विश्वकर्मा कम्युनिटी, विश्वकर्मा को भगवानों का आर्किटेक्ट माना गया है। हिंदू स्क्रिप्चर्स के अंदर विश्वकर्मा भगवान को भाई भगवानों का जो गॉड्स के आर्किटेक्ट है, जो गॉड्स के लिए सामान बनाते थे, वो माना गया है। तो विश्वकर्मा कम्युनिटी जो थी बच्चे, या पांचाल कम्युनिटी, जिसमें गोल्ड स्मिथ्स थे यानी सुनार थे, सोने की चीजें बनाने वाले लोग थे, ब्रॉन्ज स्मिथ्स थे यानी ब्रॉन्ज का सामान बनाने वाले लोग थे, ब्लैक स्मिथ्स यानी लोहे का सामान बनाने वाले लोग, ठीक है, एंड मेसन्स। मेसन्स कौन होते हैं? जो आपकी बिल्डिंग्स वगैरह बनाते हैं, मजदूर जिनको आप कहते हैं, बिल्डिंग्स बनाते हैं ना सीमेंट वगैरह लगा के, और कारपेंटर्स यानी लकड़ी का सामान बनाने वाले लोग। तो ये सारे लोग आते थे कौन कौन सी कम्युनिटीज में बच्चे? इन पांचाल कम्युनिटी और विश्वकर्मा कम्युनिटी, है ना। चलिए, so they were very very important to the building of temples. Also they played an important role in construction of palaces, big buildings, tanks, reservoirs. बहुत सिंपल सी बात है, पहले के ज़माने में जो मंदिर वगैरह बनते थे उनके जो पिलर्स होते थे, उनकी ड्रॉ मतलब उनकी जो कहते हैं ना खूबसूरती इस बात से थी क्योंकि भाई बहुत सारी चीज़ें उसमें सोने की जड़ी होती थी, है ना, और जो कारपेंटर्स वगैरह होते थे बहुत सारा खूबसूरत फर्नीचर बनाते थे राजा के पैलेसेस का, अलग अलग सेंटर्स का। तो इन सबकी जरूरत पड़ती थी बच्चे उन सारे स्ट्रक्चर्स को खड़ा करने में, बिल्ड करने में, राइट। एंड वीवर कम्युनिटी जैसे सलियार हो गया या कायकोलर हो गया, ये भी काफी रिच होते गए, काफी अमीर होते गए, क्योंकि इनकी जो स्किल थी बच्चे वो वाइडली एक्सेप्टेड थी और काफी खूबसूरती तरीके से बच्चे आप कह सकते हैं काफी मजेदार तरीके से जो स्किल्स थी ये लोग बड़ा इसको एक्सेप्ट करते थे, लोग बड़ा इसको मानते थे, है ना। चलिए, and they also made lot of donations to the temple. Aspects of cloth making like cloth, cotton cleaning, spinning, dyeing became specialized and became independent crafts. तो आप कह सकते हैं कि कपड़े को बनाने के लिए कपड़ा, एक नॉर्मल कपड़ा जो एक धागे से बनता है बच्चे, जो मैंने टी शर्ट पहनी हुई है तो इसको बनाने में भी बहुत प्रोसेस लगा है ना। पहले एक धागा था, उस धागे को प्रॉपर एक यान बनाया गया, उसका एक फैब्रिक बनाया गया, है ना, उस फिर फैब्रिक को सिला गया, सिल करके टी शर्ट बनाई गई, इस पर डिजाइन बनाई गई, इस पर physics wallah लिखा गया, प्रिंट किया गया, तो ये पूरा कलर किया गया इस कपड़े को। तो बच्चे पूरा प्रोसेस जो है अपने आप में बड़ा कॉम्प्लेक्स है। और क्या हुआ कि लोग जो है इंडिपेंडेंट प्रोसेसेस में, यानी कुछ लोगों ने भाई कपड़े की क्लीनिंग करना सीख लिया, कुछ लोगों ने इसको बुनना सीख लिया, कुछ लोगों ने इसको कलर करना सीख लिया। तो ये जो अलग-अलग स्टेप्स थे कपड़ा बनाने के, किसी गारमेंट को प्रोड्यूस करने के, ये भी अपने आप में एक स्पेशल क्राफ्ट बनते गए, ये भी अपने आप में एक स्पेशल स्किल्स बनते गए जो लोग धीरे-धीरे सीखते गए, है ना। चलिए, तो जैसे हम्पी का बड़ा खूबसूरत सा मंदिर है, हम्पी का बड़ा खूबसूरत सा टाउन है। चलिए हम्पी के बारे में थोड़ी चीज जानते हैं। हम्पी जो है बच्चा आपके कृष्ण तुंगभद्रा नदी के आसपास लोकेटेड है, ठीक है, कर्नाटका के आसपास आप कह सकते हैं। इसको विजयनगर एम्पायर का सेंटर माना जाता था। That's, that's a speciality about it, right. 1336 में फाउंड हुआ है, बहुत ही खूबसूरत है बच्चे हम्पी का शहर। आज भी इसके बचे हुए अवशेष आपको देखने को मिल जाएंगे। It's one of the favourite site, मतलब throughout the world protected site है, तो कभी जाइएगा तो घूम के जरूर आएगा बच्चे, है ना। उस जमाने में एक वेल फोर्टिफाइड सिटी थी, मतलब आसपास प्रॉपर गेट्स वगैरह बने थे इसके, प्रॉपरली प्रोटेक्टेड सिटी थी। कोई सीमेंटिंग वगैरह यहाँ पे यूज नहीं की गई है इसके कंस्ट्रक्शन में। आप सोच सकते हैं मोरंग सीमेंट इनका यूज नहीं किया गया है इसकी दीवारों को बनाने के लिए। अपने आप में क्या एक आर्किटेक्चरल मार्वल है, राइट। वेरी वेरी सिंपल बच्चे, ये क्या करते थे, इंटरलॉकिंग यूज करते थे। मतलब इंटरलॉकिंग का मतलब है कि एक यहाँ पे स्पेसेस बना दिए, फिर उस स्पेस में दूसरा ईंटा फंसा दिया, फिर स्पेस बना, फिर उस स्पेस में तीसरा ईंटा फंसा दिया, तो आपस में फंसा करके इंटरलॉक करके इन्होंने दीवारें खड़ी की हैं। और यहाँ पे कोई मिट्टी या फिर कोई मोरंग वगैरह का यूज नहीं किया गया, ठीक है, सीमेंट वगैरह का यूज नहीं किया गया। ये बड़ा स्पेशल है भाई हमारे हम्पी के आर्किटेक्चर में, right. Was existing buildings in the royal complex had splendid arches. तो आप देखोगे तो यहाँ पे इस तरीके के आर्चेस, डोम्स, ये काफी खूबसूरत तरीके से आपको यहाँ के हॉल्स में देखने को मिल जाएगा, राइट। एंड, uh, इन्होंने प्रॉपर स्पेसेस दी हुई थी जहाँ पे मूर्तियां रख सकें, स्कल्पचर्स रख सकें, प्रॉपर तरीके से होल्ड कर सके, राइट बच्चों। वेरी वेरी सिंपल, जैसे लोटस का स्कल्पचर हो गया, लोटस की मूर्तियां हो गई। एंड इन्होंने प्रॉपर ही ऑर्चर्ड्स भी बनाए। ऑर्चर्ड्स मतलब बगीचे, गार्डन्स, जहाँ पे फे-, फल और फूल वगैरह प्रॉपर तरीके से उग रहे हैं। तो सारी चीजें बच्चे बड़े अच्छे तरीके से प्लान आउट की गई हैं यहाँ पे। हम्पी में कल्चरल एक्टिविटीज, कमर्शियल एक्टिविटीज काफी ज्यादा होती थी फिफ्टीन सिक्सटी सेंचुरीज। हालांकि बच्चे जब इनके एम्पायर्स खत्म हुए, जब राजा वगैरह की डेथ वगैरह हो गई, तो मेंटेन करने वाला कोई रहा नहीं और धीरे धीरे शहर खत्म होने लगे। तो आज भी हम्पी का जो बचा हुआ एरिया है, जो बचा हुआ बच्चे आप कह सकते हैं र्यून्स है, वो आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से, है ना। चलिए, Muslim merchants, Chettis, European traders like Portuguese, ये हम्पी के मार्केट्स में बच्चों बहुत आया करते थे। टेम्पल्स आप कह सकते हैं जो कल्चरल एक्टिविटीज है, है ना। क्या होता था कि पहले टेम्पल्स में काफी सारे जो लड़कियां थी वो डांस करती थी, भाई भगवान को प्लीज करती थी, भगवान की रिस्पेक्ट में डांस करती थी, उनको हम देवदासीज कहते हैं। तो बेटा वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। They perform before the deity, right. And royalty यानी किंग वगैरह के सामने भी बच्चे लोग अपना परफॉर्मेंस देते थे, लोगों के सामने भी देते थे जब फेस्ट-, फेस्टिवल्स होते थे। तो इस तरीके की कल्चरल एक्टिविटीज बच्चों बहुत कॉमन थी उस जमाने में, राइट। महानवमी का फेस्टिवल होता है जिसको हम नवरात्रि कहते हैं। नवरात्रि अभी रिसेंट में गया है, अभी रिसेंट में नवरात्रि नौ दिन, अ, माना जाता है भगवान के हिंदू, अ, स्क्रिप्चर्स के अंदर बच्चे की जो देवी माँ होती है उनके नाइन डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं, नौ रूप होते हैं और हर एक रूप को पूजा जाता है नौ दिनों तक। नवरात्रि का फेस्टिवल कहते हैं, लोग फास्टिंग करते हैं। तो महानवमी का फेस्टिवल जिसको आप नवरात्रि कहते हैं बहुत इंपॉर्टेंट फेस्टिवल था जो कि हम्पी पे सेलिब्रेट किया जाता था। आर्कियोलॉजिस्ट ने मतलब जिस प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर राजा या प्रीस्ट वगैरह जो है प्रॉ-, प्रॉपर प्रार्थना वगैरह करते थे, आर्कियोलॉजिस्ट को बच्चे वो प्लेटफॉर्म भी देखने को मिला है, है ना, जहाँ पे किंग जो है अपने गेस्ट को रिसीव करता था, जो भी सा-, किंग के प्रति लोग चढ़ाते थे, चढ़ावा चढ़ाते थे, उस सारी चीज़ों को भाई किंग एक्सेप्ट करता था। तो वो प्लेटफॉर्म भाई जो है हमारे आर्कियोलॉजिस्ट को देखने को मिला है, राइट।
किंग भाई हमारा डांस देखते थे, म्यूजिक परफॉर्मेंस देखते थे, बिकॉज उस टाइम पे यही एंटरटेनमेंट था, यही फेस्टिवल सेलिब्रेशन था, राइट। रेसलिंग भी हुआ करती थी यहाँ पे, मतलब एकदम खतरनाक लड़ाई जो होती है ना, रेसलिंग, कुश्ती उश्ती, वो भी हुआ करती थी भाई इस टाइम पे। तो ये भी अपने आप में बड़ा स्पेंडेबल चीज़ है, ठीक है। एंड हम्पी जो है धीरे धीरे जब विजयनगर एम्पायर की डिफीट हुई 1565 में, डेक्कन के जो सुल्तान्स थे, है ना, गोलकोंडा के रूलर्स थे, बीजापुर के जो रूलर्स थे, अहमदनगर के जो सुल्तान्स हुआ करते थे, जब उन्होंने हराया भाई तो उन्होंने मंदिरों को भी बड़ा नुकसान पहुंचाया, इस पूरे शहर को क्या आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रॉय कर दिया। तो भाई एज अ रिजल्ट हम जो है धीरे धीरे जो खूबसूरत सा शहर था, खूबसूरत सा टाउन था, रियून्स में कन्वर्ट हो गया। एक और बच्चे एक और खूबसूरत शहर की बात करते हैं, सूरत गुजरात में। आजकल हालांकि तो काफ़ी डेवलप हो चुका है ये, ठीक है। वेस्टर्न ट्रेड के लिए काफ़ी फेमस है ड्यूरिंग द मुगल पीरियड। अगर हम गल्फ ऑफ कैम्बे की बात करें, कैम्बे गुजरात के साइड पे जो सी पड़ती है, कैम्बे अरेबियन सी में खाड़ी पड़ती है बच्चों, है ना, जिसको आप खंबट कहते हैं आज के टाइम पे, ठीक है। तो अहमदाबाद सूरत जो था वो ट्रेड के रिस्पेक्ट से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मुगल एम्पायर की अगर हम बात करें तो जो ट्रेड होती थी बच्चे भारत के सूरत वाले एरिया से, वो हमेशा इंपॉर्टेंट रही है। जब यूरोपियंस आए तब भी उन्होंने सूरत को एक सेंटर पॉइंट बनाया है अपने ट्रेडिंग के लिए, right, with West Asia via the Gulf of Hormuz, जिसको हम गेट टू मक्का भी बोलते हैं, बिकॉज बहुत सारी पिलग्रिम शिप्स जो थी, यानी मक्का मदीना जो मुस्लिम्स का पिलग्रिमेज सेंटर है, ठीक है, वहां पे बहुत सारी शिप्स जो हैं इस पर्टिकुलर पोर्ट से जाया करती थी, राइट। चलिए, और मजे की बात भाई ये है कि यहाँ पे सारे तरीके के धर्म के, जाति के लोग रहा करते थे। सेवनटीन सेंचुरी में पोर्तुगीज ने भी अपना फैक्ट्री सेटअप किया, डच ने सेटअप किया, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी अपने फैक्ट्रीज जो है भाई सूरत के ऊपर खोले। तो सूरत एक इंपॉर्टेंट सेंटर बन जाता है for the purpose of trade and culture. एक English क्रॉनिकल के हिसाब से मारें तो ओविंगटन ने इस पूरे पोर्ट का अकाउंट लिखा था कि यहाँ पे क्या क्या होता है, कितनी शिपें आती हैं, कितना ट्रेड होता है, कितना वॉल्यूम है, सारा का सारा इस English क्रॉनिकल में आपको मिल जाएगा कि एवरेज में एक हंड्रेड शिप्स आती हैं अलग अलग कंट्रीज की, could be found on the port. Can you imagine, सौ से ज्यादा शिपें जो हैं आपको इस सूरत के आसपास, सूरत का जो पोर्ट है, है ना, जहां से शिप्स वगैरह सेल आउट करती हैं, जहां से शिप्स निकलती हैं, अपने सफर को आगे बढ़ाती हैं, तो सूरत के पोर्ट पे करीब आपको सौ से ज्यादा शिप्स खड़ी मिल जाएंगी, पार्क करी मिल जाएंगी, right, on an average day. तो इस तरीके का आप ट्रैफिक एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कितना जबरदस्त ट्रैफिक हुआ करता होगा। साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारी टेक्सटाइल्स की दुकानें थी, बहुत सारी शॉप्स थी जहाँ पे जाकर के लोग खरीदारी करते थे, बेचते थे, सामान इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते थे, है ना। तो टेक्सटाइल्स ऑफ सूरत है बड़े फेमस है अपने गोल्ड लेस के लिए, जरी के काम जिसको कहते हैं। आपने कभी अपनी मम्मी वगैरह की साड़ियां देखी होंगी तो साड़ी के बॉर्डर पे, साड़ी के किनारे पे गोल्डन तरीके से बच्चे बड़े खूबसूरत डिजाइन बनाए गए होते हैं, जिसको हम कहते हैं जरी का काम, जरी का साड़ी, राइट। गोल्डन लेस लगा होता है गोल्डन कलर का, तो उसके लिए बड़े खूबसूरत तरीके से बड़ा फेमस है टेक्सटाइल ऑफ सूरत। एंड इसकी वेस्ट एशिया, अफ्रीका और यूरोप में जो मार्केट थी बच्चे वो काफी बड़ी थी, यानी इस कपड़े का काफी डिमांड था मार्केट के अंदर, ठीक है।
बहुत सारे यहाँ पे रेस्ट हाउसेस बने हुए थे ताकि जो लोग आ रहे हैं अलग अलग जगह से, अलग अलग शहरों से, देशों से, उनको प्रॉपर रेस्ट, उनके ठहरने की जगह हो बढ़िया तरीके से। खूबसूरत बिल्डिंग्स बनी हुई थी बच्चे, काफ़ी खूबसूरत से पार्क बने हुए थे। जो कथियावड़ सेठ थे, कथियावड़ यानी गुजरात के जो सेठ थे, महाजन थे, बिजनेसमैन आप मान लीजिए, ठीक है, और मनी चेंजर्स जो कि फॉरेन करेंसी को यहाँ की लोकल करेंसी से एक्सचेंज करते थे, इनका मस्त बिजनेस था अपना। They had huge banking houses, Surat में इनके अपने लोकल बैंक्स थे भाई, ठीक है। Then if you talk about कि कुछ मार्केट्स जो कि हमारी ऑफ सूरत हैं या फिर इंडिया के बाहर, जैसे इजिप्ट में कैरो हो गया, Cairo in Egypt was a wonderful market. Basra हो गया इराक में, बेल्जियम में एंटवर्प हो गया। तो बच्चे अपने आप में ये भी कहीं ना कहीं बहुत ही फ्लरिशिंग मार्केट्स थी, खूबसूरत सी मार्केट्स थी। तो सूरत हालांकि एक सेंटर ऑफ अट्रैक्शन था सारे ग्लोबल व्यापारियों के लिए, क्योंकि सूरत का जो ट्रेड था, जो टेक्सटाइल था बच्चे, वो काफी फेमस था और आज भी फेमस है, right, that attracted so many people from around the globe. Surat धीरे धीरे बच्चे towards the end of seventeen century Surat जो था डिक्लाइन होने लगा और बॉम्बे और कलकत्ता का जो इंपॉर्टेंस है वो ग्रेजुअली बढ़ना स्टार्ट हो गया था, राइट। बॉम्बे कलकत्ता पोर्ट्स का इंपॉर्टेंस ग्रेजुअली यहाँ पे बढ़ना स्टार्ट हो गया था और सूरत का थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके डिक्लाइन होना स्टार्ट हुआ था। चलिए, बहुत सारे फैक्टर्स हैं बच्चे। पहली बात, the loss of markets and productivity, because Mughal empire जब डिक्लाइन हुआ, जब आपके फॉरेन पावर्स, यूरोपियन पावर्स आए, तो उन्होंने ट्राई किया कि हम इन पोर्ट्स पे कंट्रोल कर लें, कब्जा जमा लें, और अपने आपस में इनकी दुश्मनी इतनी ज्यादा थी कि जो आपस की लड़ाइयां थी जिसके चलते जो लोकल एरियाज थे बेटा वो काफी इंपैक्ट होना स्टार्ट हुए, right. Control of the sea routes by Portuguese and competition from Bombay, ठीक है, जहां पे English ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना हेडक्वार्टर बना लिया था। सूरत की अगर हम बात करते हैं, धीरे धीरे डिक्लाइन होना स्टार्ट हो, क्योंकि मैंने बताया आपको जो अलग अलग यूरोपियन पावर्स थी इनमें आपसी में ट्रेड को लेकर के दुश्मनी चल रही थी। तो क्या होता था कि कई बार एक पर्टिकुलर पावर, जैसे पोर्तुगीज है, उन्होंने कब्जा जमा लिया कि सी के समुद्र के इतने हिस्से पे हम ही ट्रेड करेंगे, हमारी ही शिप आएंगी। तो अभी जो ट्रेड वॉल्यूम पहले मल्टीपल सोर्सेज से आ रही थी, अलग अलग लोग आ रहे थे सूरत और अराउंड एरियाज में, अभी क्या हो रहा है, एक पर्टिकुलर कंट्री का मोनोपोली हो गया है वहां पे, जिसके चलते जो टोटल ट्रेड वॉल्यूम है वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो रही है। और यही चीज बच्चे बॉम्बे में भी हो रहा था भाई, बॉम्बे में कब्जा जमा लिया था English ईस्ट इंडिया कंपनी ने, वो किसी और को वहां से ट्रेड नहीं करने देते थे। तो एज ए रिजल्ट धीरे धीरे जो पोर्ट एरियाज का इंपॉर्टेंट है वो कम होना स्टार्ट हो गया। फिलहाल अभी सूरत तो एकदम वापस बढ़िया तरीके से आ चुका है। ऐसे ही मसूलीपट्टनम या मछलीपट्टनम है, जो कि फिश पोर्ट टाउन भी कहते हैं, यहाँ पे फिशरीज का बिजनेस काफी जबरदस्त तरीके से चलता है, ठीक है। कृष्णा रिवर के पास बच्चों आपको देखने को मिल जाएगा, काफी सुंदर काफी खूबसूरत टाउन है। डच और जो ईस्ट इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी थी, English ईस्ट इंडिया कंपनी बेटा, उन्होंने ट्राई किया था मसूलीपट्टनम को कंट्रोल करने के लिए। तो आंध्रा वाले रीजन में काफी इंपॉर्टेंट पोर्ट है, काफी इंपॉर्टेंट ट्रेड के पर्पज से, व्यापार के पर्पज से।
ठीक है। डच ने अपना एक किला भी बना दिया भाई मौसलीपट्टनम में, मसूलीपट्टनम में, मछलीपट्टनम भी इसको कहते हैं, तो अपना एक किला बना दिया था ताकि अपनी पावर को दर्शा सके। जो कुतुब शाही डायनेस्टी थी गोलकोंडा की, है ना, उन्होंने क्या किया कि भाई यहाँ पे अपना अधिकार जमा लिया कि इस एरिया में व्यापार करने का अधिकार सिर्फ हमारा है, अपनी मोनोपोली जमा के रख ली ताकि कोई और व्यापार ना कर पाए। किस चीज पे? टेक्सटाइल्स पे, कपड़ों पे, मसालों पे और बहुत सारे आइटम्स, ठीक है। सो इससे क्या हो, इससे इसलिए इन्होंने ऐसा किया ताकि जो पूरा अधिकार है ट्रेड करने का कहीं वो डच के पास ना चला जाए या अलग-अलग ईस्ट इंडिया कंपनीज के पास ना चला जाए। तो इसलिए जो यहाँ की कुतुब शाही डायनेस्टी थी, जो कुतुब शाही रूलर्स थे, उन्होंने प्रॉपर डिक्लेयर कर दिया कि भाई हमारा रॉयल फरमान है कि हम किसी और को यहाँ पे नहीं करने देंगे प्रॉपर ट्रेड, जो भी ट्रेड होगी कपड़े में, मसालों में, सारी चीजें हमारे थ्रू ही होंगी। नहीं तो ये लोग ट्राई कर रहे थे English और डच दोनों कि ये अपना कंप्लीट करने भैया, कंप्लीट करके कब्जा जमा ले मसूलीपट्टनम पे, ठीक है। खतरनाक कंपटीशन स्टार्ट हो गया भाई गोलकोंडा के जो मंत्री वगैरह थे उनके बीच में, पर्शियन लोग थे उनके बीच में, तेलुगु चेतीस थे, तेलुगु कम्युनिटीज थी ट्रेडिंग की उनके बीच में, और यूरोपियन ट्रेडर्स के बीच में। एज अ रिजल्ट बच्चे हर एक को अपना सामान बेचना था। जब सामान आया मार्केट में पैसा फ्लो करना स्टार्ट हुआ, लोगों की इनकम्स बढ़ी, लोग रिच होना स्टार्ट हुए, राइट। तो that also made this town very very important. Mughals ने बच्चे अपनी पावर एक्सटेंड करना स्टार्ट किया है ना गोलकोंडा वाले रीजन में, जिनका रिप्रेजेंटेटिव था मीर जुमला जो इधर का गवर्नर था, ठीक है। साथ ही साथ ये एक तरीके से गवर्नर भी था और व्यापारी भी था और मुगल का रिप्रेजेंटेटिव भी था। तो मुगल्स ने इसके थ्रू ट्राई किया कि अपनी पावर को डेक्कन एरिया में, गोलकोंडा वाले एरिया में, ये मसूलीपट्टनम वाले एरिया में भी एक्सटेंड किया जाए, राइट। तो he began to play off the Dutch and English against each other. तो इसने क्या किया, डच और English को एक दूसरे से लड़वाना स्टार्ट किया ताकि ये अलग हो जाए और मुगल पावर यहाँ पे मस्त तरीके से स्टैब्लिश हो जाए, मुगल्स के हाथ में यहाँ का कंट्रोल हो जाए, क्योंकि इतना रिच एरिया भाई कोई भी नहीं छोड़ना चाहेगा। अब 1687 के बाद क्या होता है कि जो औरंगजेब था उन्होंने गोलकोंडा छीन लिया, ठीक है। एंड एज अ रिजल्ट क्या हुआ कि भाई जो यूरोपियन कंपनीज थी, औरंगजेब स्ट्रॉन्ग रूलर था, तो यूरोपियन कंपनीज को मजबूरी बन गई कि अभी किसी और पोर्ट की तरफ रुख किया जाए, right. So as a part of new policy, English East India Company that it was not enough if port had connections with production centers, ठीक है। तो अब कंपनी ने क्या किया भाई, अलग-अलग तरीके के पोर्ट्स देखना स्टार्ट किए। एज अ रिजल्ट आप देखिए कि धीरे-धीरे करके बॉम्बे और कलकत्ता के जो पोर्ट एरियाज हैं उनका इंपॉर्टेंस भी ग्रो करना स्टार्ट होने लगा, right. The new company trade centers should combine political, administrative and commercial roles, ठीक है। तो बहुत सिंपल है बच्चों कि अभी English ईस्ट इंडिया कंपनी को लगा कि सिर्फ ट्रेड या व्यापार करने से काम नहीं चलेगा, जो नए पोर्ट्स होने चाहिए वो ऐसे होने चाहिए जहां से अपना एडमिनिस्ट्रेशन यानी अपनी पावर, पॉलिटिकल पावर को भी कंपनी बढ़ा पाए। और धीरे-धीरे इन्होंने रुख करना स्टार्ट किया बॉम्बे और कलकत्ता का, and then Madras, right. So Masulipatnam ने धीरे-धीरे अपना पूरा वैभव भी खो दिया, अपनी रिचनेस भी खो दी और अपने मर्चेंट्स भी खो दिए, right. And it decline towards, and today बच्चे आज मसूलीपट्टनम काफी छोटा सा टाउन है, एक जमाने में इतना बड़ा हुआ करता था बट आज थोड़ा छोटा सा टाउन है। चलिए तो थोड़ी थोड़ी बातें हम लोग और करेंगे and then we'll just wind up with the topic, ठीक है। चलिए।
तो सिक्सटीन एंड सेवनटीन सेंचुरीज के अंदर भाई जो यूरोपियन कंट्रीज थे they started searching for spices and textiles, जो कि यूरोप और वेस्ट एशिया दोनों में बहुत पॉपुलर थी। साथ ही साथ जो English, डच और फ्रेंच थे, इन्होंने अपनी अलग अलग कंपनीज बना रखी थी, जिसको आप ईस्ट इंडिया कंपनीज कहते हैं, ताकि भारत के अलग अलग एरियाज में ईस्टर्न कंट्रीज के अंदर ये ट्रेड कर सकें, एक्सपैंड कर सकें और प्रॉफिट्स कमा सकें, राइट। चलिए, इनिशियली जो बड़े बड़े इंडियन ट्रेडर्स थे लाइक मुल्ला अब्दुल गफूर, विरजी वोरा, इनके पास काफी बड़ी नंबर ऑफ शिप्स थी, काफी लार्ज फ्लीट ऑफ शिप्स था, right. And they competed with the British East India या अदर ईस्ट इंडिया कंपनीज। हाउएवर जो यूरोपियन कंपनीज थी उनका जो नेवल पावर था, जो नेवी था, काफी स्ट्रांग था, टेक्नोलॉजी काफी एडवांस था, जिसके चलते इंडियंस लास्ट में बच्चे इनसे कॉम्पीट नहीं कर पाए, राइट। फाइनली इन सारी पावर्स में जो सबसे सक्सेसफुल थे वो थे आपके English और the English East India company, जिनकी टेक्नोलॉजी बाकी लोगों से थोड़ी ज्यादा एडवांस थी और साथ ही साथ ये थोड़े ज्यादा चालाक भी थे, ठीक है, धूर्त कह सकते हो आप इनको, right. So they emerge out to be more successful commercial and political power. अब क्या होता है बच्चों, बहुत सिंपल सी बात है, जब डिमांड बढ़ी टेक्सटाइल की, प्रोडक्ट्स की, फैब्रिक की, तो धीरे धीरे जो अलग अलग प्रोसेसेस थे उनका भी एक्सपेंशन होने लगा, जैसे स्पिनिंग हो गया, वीविंग हो गया, ब्लीच हो गया, डाई करना हो गया, कपड़ा कलर करना हो गया, तो सारे प्रोसेस धीरे धीरे एक्सपैंड करने स्टार्ट हुए, राइट। एंड ज्यादा से ज्यादा लोग बच्चे इन कामों को करना स्टार्ट कर दिए। क्यों? क्योंकि जब डिमांड बड़ा होगा, प्रोडक्शन ज्यादा चाहिए, प्रोडक्शन ज्यादा करने के लिए लोग ज्यादा चाहिए, आदमी ज्यादा चाहिए। एज ए रिजल्ट लोगों का जो एम्प्लॉयमेंट है बच्चे धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट हो गया, right. So Indian textile design जो थे काफी ज्यादा बच्चे रिफाइन हो गए, काफी और खूबसूरत और निखरने लगे, और इंटरनेशनल मार्केट्स में जो इंडियन टेक्सटाइल का डिमांड था बच्चों वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया था, राइट। नाउ अभी क्या था कि भाई हमारे जो English ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो चाहती थी कि मार्केट पे इनका मोनोपोली बन जाए, कंट्रोल कर ले, तो ये बिल्कुल नहीं चाहते थे कि हमारे लोकल जो क्राफ्ट्समैन हैं, लोकल जो काम करने वाले लोग हैं वो इंडिपेंडेंट रहे। तो ये क्या करते थे, इनको एडवांस पेमेंट देते थे और देकर के कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाते थे कि तुम हमारे अलावा किसी और को सामान नहीं बेचोगे। तो इन्होंने अपने एजेंट्स हायर कर रखे थे ऐसा करने के लिए। तो English ईस्ट इंडिया कंपनी ने कुछ लोकल एजेंट्स हायर कर लिए थे जिनको आप गोमास्त कहते हो। क्या कहते हो आप? गोमास्त। तो ये क्या करते थे, वीवर्स के पास जाते थे, उनको एडवांस पेमेंट देते थे, कॉन्ट्रैक्ट लिखवाते थे कि हमारे अलावा किसी और को तुम सामान नहीं बेच सकते। एज अ रिजल्ट जो इंडिपेंडेंस थी लोगों की बच्चे वो खत्म हो गई, right. So weavers had did not have the liberty to sell their own cloth and in fact इनको जो भी ऑर्डर दिया जाता था कंपनी के साइड से उसी के अकॉर्डिंग इनको काम करना पड़ता था, जिसके इनको पैसे भी कोई बहुत ज्यादा अच्छे नहीं मिलते थे, राइट। तो अगर हम देखें एटीन सेंचुरी में बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास जो थे वो काफी इंपॉर्टेंट सिटीज के रूप में डेवलप होना स्टार्ट हो गए। Crafts and commerce underwent major changes, like merchants और artisans were moved into black towns.
बहुत सिंपल सी बात है, जैसे जो हमारे बेसिक बेसिक क्राफ्टमैन थे, वीवर्स थे, कपड़ा बुनाई करने वाले, इनको ब्लैक Towns भेज दिया गया। ब्लैक Towns क्या थे बच्चे? जो कि यूरोपियन कंपनीज ने स्टैब्लिश किए थे। जो नेटिव ट्रेडर्स हैं, ब्लैक्स किसको कहा जाता है? जो नेटिव, जो लोकल ट्रेडर्स हैं, जो लोकल मतलब बिजनेसमैन आप मान लीजिए, ठीक है। तो इनको यहाँ पे कन्फाइन कर दिया गया था। बहुत सिंपल सी बात है कि अगर आपको जो है शहर के इस हिस्से में रहना पड़ेगा। तो हमारे English ईस्ट इंडिया कंपनी के लोग थे, इन्होंने क्या किया, एक अलग सा एरिया बनाया जिसको आप ब्लैक Towns के नाम से जानते हैं। यहाँ पे जो लोकल ट्रेड्समैन थे, जो लोकल काम करने वाले थे, उनको जबरदस्ती पुश किया गया कि भैया आप यहाँ रहो, और जो व्हाइट लोग हैं, गोरे गोरी चमड़ी के लोग हैं भाई, वो रहने वाले हैं एकदम सुपीरियर एरियाज में। जैसे फोर्ट विलियम कलकत्ता में बनाया गया, फोर्ट जॉर्ज बनाया गया है ना आपका मद्रास के अंदर, तो उनको अधिकार है कि वहां मेजर एरियाज में रहेंगे, आप लोग सब लोग साइड में जाके रहिए, ठीक है। इनको हम कहते हैं बच्चों ब्लैक Towns. क्या बात है। तो करते करते कहानी हम लोग फाइनली कहाँ पे आ गए हैं बच्चों, बहुत सारे लास्ट वाले मोटिव पे। हालांकि चैप्टर लंबा था, आपके साथ टाइम भी थोड़ा कम रहता है मेरे पास कभी कभी, है ना, कभी कभी बहुत ज़्यादा, नहीं तो तुम लोग थक जाओगे, प्यारे प्यारे बच्चे हो, है ना, छोटे छोटे बच्चे हो, तो मैं नहीं चाहता कि तुम लोग थको बिल्कुल भी। तो इसीलिए भाई बहुत सिंपल सी बात है, इसी के साथ हमने क्या पढ़ा कि भाई जो हमारे ब्रिटिशर्स थे, पहले वो एकदम ट्रेडर्स बन के आए, फिर धीरे धीरे उन्होंने कब्जे जमाने शुरू कर दिए। एज ए रिजल्ट हम क्या देखते हैं कि लास्ट में आकर के भाई इन्होंने अलग से टाउन में एरियाज बनाए, शहरों के अंदर एरियाज बनाए जिनको आप ब्लैक Towns कहते हैं, और वहां पे जो लोकल लोग हैं उनको वहां पे धक्के मार के रहने पे मजबूर कर दिया और बोला कि जो अच्छी जगह है वो कहाँ, किसके लिए, हम लोगों के लिए। तो ये स्टार्टेड फ्रॉम थंजावुर और खजाना खोजते खोजते ढूंढते ढूंढते इस पूरे सफर में बढ़ते बढ़ते हम कहाँ आ गए, सीधे हमारे ब्रिटिशर्स के पास, जो कि बहुत नालायक थे, है ना। चलिए, तो ये बच्चे हमारा चैप्टर है काफी बढ़िया सा। अब कुछ बच्चे, एक प्यारा सा बच्चा था, उसने कहा था कि sir I am an average student. तो बच्चे आप एवरेज हो क्योंकि आप सोच रहे हो, बहुत सिंपल सी बात है। कोई बच्चा एवरेज नहीं है, कोई बच्चा गुड नहीं है, कोई बच्चा बेस्ट नहीं है, सब एक जैसे हो बेटा। आप जैसा सोचते हैं आप वैसा बनते हैं, है ना। मेहनत करेंगे, जो सर ने पढ़ाया है उसको पढ़ने के बाद एनसीईआरटीज पढ़िए, क्वेश्चंस को सॉल्व करिए, चीजें आपकी बच्चे क्लियर होंगी। वेरी सिंपल। डाउट्स आते हैं उसको पुटअप करिए, डालिए बच्चे, Notes को डाउनलोड करिए PW app में जाकर के, तो चीजें होंगी। एफर्ट ही नहीं किया, देखो फेलियर जो इंसान वो फेल होता है जिंदगी में जिसने कभी ट्राई ही नहीं किया। We never call a person. आपने ट्राई किया और आप फेल हुए तो बेटा फेलियर नहीं है वो। आपने अगर हिम्मत ही नहीं दिखाई, आपने अभी अपने आप अपनी उम्मीद छोड़ दी, आपने ट्राई ही नहीं किया, आपने एफर्ट ही नहीं किया, तो बेटा फेलियर वो है। एफर्ट करके अगर आप आपको रिजल्ट नहीं मिला तो वो फेलियर नहीं है, कोई बात नहीं, आप दोबारा एफर्ट करिए, बट अगर आपने एफर्ट ही नहीं किया बेटा वो फेलियर है, है ना। तो इस चीज को याद रखिए, हौसला रखिए, साथ में खड़े हैं यार आपके, हम इसीलिए यहाँ पे हैं। आप कोई बात नहीं बच्चे, परेशान मत हो। चैप्टर जब सर पढ़ा दिए उसके बाद एनसीईआरटी पढ़ी है, जो आपको लगता है सर ये डिफिकल्ट आ रहा है, आपके कमेंट सेक्शन है यहाँ पे, डाउट आप वहाँ पे पुटअप कर सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कुछ कुछ पूछते हैं, मैं पढ़ता हूँ उन चीज़ों को, ऐसा नहीं है, तो डेफिनेटली बच्चे टेकअप करता हूँ उसको कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्मेट में, ठीक है। चलिए बच्चा लोग, मिलते हैं आपसे, bye bye, take care and have a nice learning hours ahead. Stay tuned with PW.